तो welcome back to my YouTube channel and आज की वीडियो यार काफी इंटरेस्टिंग एंड काफी क्रेजी रहने वाली है एंड काफी सारी अपडेट्स मैं आप लोगों को आज की वीडियो के अंदर देने वाला हूं। लेकिन उससे पहले यार अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लो। तो हमारी फर्स्ट अपडेट निकल कर आती है एस पावर को लेके। तो कल हमारे को SouL के साथ एक प्लेयर खेलता हुआ दिखाई दिया जिसका नाम था UNICORN एंड काफी लोग जो एस पावर है उनसे पूछ रहे थे चैट में कि ये UNICORN कौन है, तो इस चीज के ऊपर उन्होंने रिप्लाई करते हुए क्या बोला वो आप लोग देख सकते हैं।
UNICORN कौन है? UNICORN क्या करोगे आप लोग जानते? UNICORN एक कोई तो है, आप लोग थोड़े टाइम में मालूम पड़ेगा, बताऊंगा मैं। हाँ बताऊंगा मैं, लेकिन ऐसा थोड़ा अनाउंस वगैरह करके बताएंगे, सीधा बता दूंगा क्या फायदा।
एंड इसके बाद यार मेरे को ये चीज़ पता लगी थी कि जो एस पावर है वो फन कर रहे थे एंड वो निंजा थे एंड वो एक मैच के लिए ऐसे ही खेले थे टीम SouL के साथ। एंड ये चीज़ जो Scout है उन्होंने भी अपनी स्ट्रीम पे बताई थी।
आज निंजा क्यों खेल रहा था? निंजा निंजा ऐसे खेल रहा था, टाइम पास खेल रहा था SouL के साथ। वन we three.
And इसके बाद नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है, वो निकल कर आती है एस पावर को लेके। तो जो एस पावर है उनका हमारे को एक पोस्ट देखने को मिला था स्काई स्पोर्ट्स के पेज पे एंड जहाँ पे हमारे को जर्सी के ऊपर जो आईकू का लोगो है वो देखने को नहीं मिला था। तो इस चीज के ऊपर जो गोल्डी भाई है उन्होंने रिप्लाई करा, उन्होंने क्या बोला वो आप लोग देख सकते हैं।
मार दिया।
अंदर हो ना guys.
Oh shit Molly.
This for Goldie, the asking official Sky page is posting jersey without iQOO branding.
oh भाई,
Is the right?
भाई वो शॉटगन कौन चला रहा था बहुत?
हाँ, ये ले, ये ले।
अरमान भाई मैं पूछता हूँ अभी सीरियस मैच में पूछता ये गोल्डी भैया एक बंदे का सुपर चैट आया <clears throat> वो पूछ रहे हैं कि ask him official Sky Sports page is posting iQOO SouL jersey without iQOO branding. Is this right to remove the sponsor logo from jersey?
नहीं नहीं वो देख लेंगे यार आप
देख सकते हैं।
साक्षी लीविंग godlike.
अरे राइट पे राइट पे आजा आजा आजा।
वो आप साक्षी को ही पूछना, हम है जी कुछ नहीं पता ये सब चीजों के बारे में।
दोनों मेरे को साउंड बताइए, मेरे को बिल्कुल नहीं।
इधर।
Yes, she is living. I don't know she is living or she is living. She is living stone. देखो जो अपने साथ है वो अपने साथ है, बाकी पुरानी बात है भाई।
एंड इसके बाद जो थक भाई है उन्होंने कुछ मैसेज डाले थे अपने ब्रॉडकास्ट चैनल पे एंड वो वाले मैसेज आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड इस चीज के ऊपर बात करी थी इंसेन अरेना ने अपनी स्ट्रीम पे, तो उन्होंने इस पे क्या बोला वो आप लोग देख लो।
भाई मेरी मैंने कर दिया है थक भाई को मैसेज। भाई अब मैं बताता हूँ सीन क्या है। <clears throat> मोगो का वाट लगने वाला है, व्हाट स्टोरी, क्या लगता स्टोरी मोगो ना, क्या सीन हो गया यार, ज़्यादा लोग नहीं है यार मतलब। <laughs> बट एनीवेज मैं तुमको बताता हूँ। देखो मैं एक बात बताता हूँ कि।
मैं तुम्हें एक बात बता दूं, देखो there is an org called Mogo Esports. अब पहले उन्होंने टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करवाए थे पहले, राइट? तो अभी उस टूर्नामेंट का मुझे भी नहीं पता। <laughs> भाई मैं तुम्हें बताता हूँ सीन क्या है। मैं एक्चुअली ना थग भाई से रिक्वेस्ट करूँगा कि ये चीज़ को समझ जाएंगे, I am pretty sure वो समझ जाएंगे कि मैं एक क्रिएटर हूँ, मैं भी एक टैलेंट हूँ, जैसे बहुत सारे टैलेंट है। मुझे बोला गया भाई मार्केटिंग करनी है, ये टूर्नामेंट आ रहा है और इस टूर्नामेंट के बेसिस पे हम लोग आगे ई स्पोर्ट्स टीम भी उठाएंगे, blah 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 all these things, ठीक है। पुरानी कुछ चीज़ें होंगी बट मुझे आइडिया नहीं है बिल्कुल भी, मैं था भी नहीं उस पूरे प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व। तो मुझे बताया कि भाई ठीक है ये ये प्रोजेक्ट है, अभी आने वाला है, आप कैसे कैसे प्रमोशन करेंगे। तो मैंने यही बोला कि भाई मैं प्रमोशन कर दूंगा, मैं वीडियो बनाऊंगा, उसके लिए कुछ ऐसे सेट चार्जेस हैं। एंड ऑफ कोर्स यार जैसे हम टैलेंट है तो हम लोग भी जेन्युइनली हम लोग भी इसी लालच में होते हैं कि हमें आगे भी काम मिलेगा, ठीक है। पुराने टैलेंट्स को I don't know, अब यार कौन पूछता है इतना कि यार भाई तुमको पैसा मिला नहीं मिला, मुझे नहीं पता पुराने टैलेंट्स कौन कौन थे क्या थे, मेरे को मैंने ट्रैक नहीं किया ना बैक रिकॉर्ड। अब भाई रैंडमली ब्रांड बहुत सारी आती है तो अब हर किसी की पुरानी हिस्ट्री तो जान ढूंढ ढूंढ नहीं सकते, राइट। इसके बारे में तो भाई ज़्यादा लोग थग भाई ने बोला तो of course we are going to take the belief and we are going to you know stick by it जो थग भाई ने बोला है। ऑफकोर्स भाई थग भाई बोल रहे हैं तो उनको ज़्यादा पता होगा, बट अभी तक तो ऐसा नहीं है ना कि मैं थग भाई की बात नहीं सुनी। अब मैंने सुनी तो मेरे को समझ आया, मैंने मोगो वालों को मैसेज किया। तो सीन क्या है कि अभी थग भाई ने डाला, कुछ पुराने ड्यूज़ रहे होंगे जो प्रॉबेबली मोगो ने क्लियर नहीं किए या जैसा भी है, मुझे भी आइडिया नहीं इस बारे में। तो मैंने मेरे को ई स्पोर्ट्स अमेज को वो वीडियो गई थी जो मैंने बनाई थी, और भाई सही बताऊँ वीडियो बड़ी प्यारी बनी थी, मतलब एकदम ना एस्थेटिक्स और सब कुछ वो वीडियो के थे। और अब थग भाई ने डाला, और अभी सीन पता है क्या है कि थग भाई ने जो डाला ना वो ब्रॉडकास्ट में कि यार ये मोगो ई स्पोर्ट्स स्कैम है और ये वो करके। अब लोग ना, लोग क्या करते हैं ना, लोग समझते नहीं है कि ये ऑर्ग और जिसका प्रमोशन है वो, लेकिन मेरा फेस दिख रहा है तो मुझे डीएम आ रहे हैं कि तू स्कैमर है, जबकि <laughs> मैं लिटरली मोगो ई स्पोर्ट्स में से दो लोगों को जानता हूँ। बट अभी चलो खैर क्या बोल सकते हैं, अभी मैं ज़्यादा इस चीज़ में मैं ये भी नहीं बोलूँगा they are scammers, but of course I am going to believe what Thug भाई सेइंग, that's it. मैंने थग भाई को मैसेज भी कर दिया कि थग भाई ऐसा ऐसा है, मैं जस्ट एक क्रिएटर हूँ who is getting paid for the videos and who is getting paid for the work, that's it. नहीं यार पता कैसे।
एंड इसके बाद हम बात करें Mazy से रिलेटेड, तो जो Mazy है उन्होंने स्ट्रीम पे बात करी थी जोनाथन को लेके, जहाँ पे उन्होंने बताया था कि जो godlike है उनको अगर अपनी परफॉर्मेंस अच्छी करनी है तो उनको ये चेंजेस लेने की बहुत नीड है। तो इस चीज़ के ऊपर उन्होंने रिप्लाई करा। तो काफ़ी लोग उनसे ये चीज़ बोल रहे थे कि जो जोनाथन है उनसे नफरत करते हो, तो इस पर भी उन्होंने रिप्लाई करते हुए क्या बोला वो आप लोग देख सकते हैं।
देखो मेरा बस एक ही सजेशन रहेगा, वो एक सजेशन ये है जो मैं अंदर की बातें जानता हूं समझता हूं, उससे मुझे बस एक ही चीज फील होता है कि जोनाथन को एक बार के लिए एक नॉर्मल प्लेयर की तरह खिला के देखें।
उसको इस तरीके से ना खिलाएं कि उसको एमवीपी बनाना है, उसको एमवीपी बनना है। वो यूनिवर्सल एमवीपी है, वो बहुत बढ़िया खेलता है, वो बेस्ट प्लेयर है। ये सारी चीजें छोड़ के एक नॉर्मल प्लेयर जैसे बाकी तीन हैं उस तरीके से खिला के देखें, क्या पता सच में वो चीज उनके लिए वर्क कर जाए और godlike एक बार फिर से टॉप पे पहुंच जाए जैसे वो पहले टीएसएम एंटिटी के टाइम पे थे। टीएसएम एंटिटी के टाइम पे एक चीज अलग थी, वो ये थी कि चार के चार प्लेयर बराबर थे और चारों के अंदर भूख बराबर थी। वो सिचुएशन अब नहीं है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि शायद एक बार के लिए ये भी ट्राई करके देख लें। हर इवेंट के बाद प्लेयर चेंज करने से अच्छा है कि ये भी एक बार के लिए चेंज करके देख लो, क्या पता सच में मजा सा आ जाए। <clears throat> ये बताओ वैसा भाई जॉनी के लिए नफरत है तो खुल के बोलना, तेरे जैसे जलने वाले कितने आए और गए, तू भी निकल जाएगा ऐसे ही जल जल के मरते रहे उससे। <laughs> Okay thank you so much for that hundred, अभी रिफंड कर ले। Thank you so much. लोगों में अंदर, लोगों के अंदर इसी चीज की तो कमी है, लोगों के अंदर इसी चीज की कमी है, समझ की कमी है लोगों के अंदर, ठीक है। जॉनी अच्छा खेल रहा है, नो डाउट। godlike का पूरा फैन बेस जॉनी का है, नो डाउट। जॉनी godlike से निकल जाएगा, godlike के पास क्या फैन बेस रहेगी? No doubt. वो इकलौता अच्छा प्लेयर है, खेल रहा है, नो डाउट। पर क्या वो टीम अच्छी है? No doubt. आप टीम लेकर चलते हैं, आप प्लेयर लेकर नहीं चलते हैं। तो जब आप प्लेयर ओरिएंटेड लेकर चलेंगे, टीम अच्छा नहीं खेल सकती, ठीक है। आपको टीम ओरिएंटेड खेलने की जरूरत है। अगर वो खेल पाए, आने वाले समय में वो क्वालिफाई हो जाएंगे। नहीं हुआ तो तीन ऑफिशियल से पहले भी बाहर हो चुके हैं, चौथे से भी हो जाएंगे, क्या फर्क पड़ेगा उनको, पैसे तो आ ही रहे हैं। तो ठीक है या उनकी मर्जी, उनकी और उनकी मर्जी। अब यहाँ पे तुम ये बोलो कि भाई मैं जॉनी से जलता हूं, मैं क्यों ही जलूंगा, वो अपने पैसे कमा रहा है, मैं अपने पैसे कमा रहा हूं। नहीं, वैसे भी यार यूट्यूब कौन सा मेरा घर चलाता है, मेरे पास तो खुद का अपना जॉब है। अगर मैं यूट्यूब ना भी चलाऊं तो भी मेरा घर चलता।
एंड इसके बाद यार काफी लोगों को ऐसे र्यूमर्स सुनने में आ रहे थे कि हमारे को जो godlike है उनको स्लॉट देखने को मिलेगा ESL में। तो इस चीज के ऊपर रिप्लाई करा इनसे रेना ने अपनी स्ट्रीम पे, तो उन्होंने क्या बोला वो आप लोग देख लो।
नहीं नहीं यार पागल है क्या? नहीं ऐसा कुछ नहीं है। अमेज ने डाला था क्या वो ESL के लिए बोल रहे हो क्या? नहीं नहीं पागल है क्या, ऐसा कैसे हो सकता है? अरे नहीं होता भाई ऐसा यार, ऐसा थोड़ी होता है। godlike भी नहीं एक्सेप्ट करेगी, मैं तुमको बताऊं godlike भी एक्सेप्ट नहीं करेगी। अरे वो सम थ्री डी वर्क्स यार।
एंड इसके बाद नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है Scout को लेके। तो जो Scout है उन्होंने बात करी थी टीम एक्स पार के लाइनअप चेंजेस से रिलेटेड, साथ में उन्होंने टीम जीरो से रिलेटेड भी बात करी, तो उन्होंने क्या बोला वो आप लोग देख सकते हैं।
तुम उसका टेंशन मतलब टीएक्स सही है यार ये है तो मैं कुछ चेंजेस नहीं कर रहा हूँ। जैसे टीम को जो डिमांड रहता है टीम के उसके हिसाब से हम लोग डिमांड फुलफिल करते हैं। अगर टीम को चेंजेस चाहिए तो उनके अंदर डिसाइड होता है। हम लोग कोई फोर्सफुली रोस्टर चेंज नहीं करते, कुछ भी हम लोग के एंड से नहीं होता वो चीज़। वो इंटरनल मीटिंग्स एंड सब कुछ चीज़ के बाद जो फाइनल क्या बोलते हैं आउटकम आता है वो दिखता है सामने। तो वही चीज़ है कभी भी याद रखना दुनिया में कोई भी टीम बिना अंदर ही डिस्कस किए चेंज नहीं होती है अनटिल कोई दलाल हो तो।
एंड इसके बाद आप लोगों को भी पता ही है पास्ट में जो ULTRON है उनसे पूछा गया था कि वो दोबारा से 8 बिट को ज्वाइन करेंगे अगर उनको ऑफर मिलता है, तो इस चीज़ पे उन्होंने मना कर दिया था। एंड इस चीज़ से रिलेटेड काफी लोग जो गोल्डी भाई उनकी चैट में लिख रहे थे, तो इस पे उन्होंने रिप्लाई करते हुए क्या बोला वो आप लोग देख सकते
एट बिट तो नहीं यार, एट बिट में तो मैं जाना भी नहीं चाहता भाई, चाहे कोई टीम ना वहाँ पर ऑलरेडी एक दो सीन ऐसे हो चुके फिर पॉसिबल है।
ULTRON का कहना है ये 8 बिट से निकाला गया था, it's just ना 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 ऐसा कुछ नहीं है। He will never speak anything disrespectful about s8ul, I can vouch on that. उसके मन में कुछ चल रहा होगा, होता है यार, उसका भी is on a low phase journey of life, थोड़ा सा होता है, हर आदमी फ्रस्ट्रेटेड होता है। ऐसे में उसको प्यार दिखाया करो instead of trying to get negativity out of him. और टीम में यार, टीम में हर किसी इंसान के लफड़े झगड़े होते हैं। मैंने भी देखा था वो 8 बिट में नहीं आएगा, टीम में था 8 बिट में, उसकी नहीं जमी, लफड़े हुए उसके, लड़ाई झगड़े हुए, ठीक है, होता है, बुरा लग जाता है आदमी। नेगेटिव मत सोचा करो, हर चीज़ का पॉजिटिव सोचा करो, समझ रहे हो। बट ही is a दिल का बहुत सबसे साफ इंसानों में से एक है वो, मैं तुम लोग को बता देता हूँ। तो इतना मैं हमेशा बोल सकता हूँ कि s8ul के लिए वो कभी गलत नहीं बोलेगा लाइफ में, ये बात मैं, क्योंकि अगर नहीं भी वो हम मेरे से एसोसिएटेड है, बट जब भी उससे बात होती है, जब भी वो मेरे से बात होती है, तो I think he is got, he has utmost respect. So वैसी चीज़ है वो, दिखावटी वाली रिस्पेक्ट नहीं है उसके लिए, उसके अंदर।
एंड इसके बाद काफी लोग जो ULTRON है उनसे बोल रहे थे कि godlike में TRYOUTS दे दो, तो इसके ऊपर उन्होंने रिप्लाई करते हुए क्या बोला वो भी आप लोग देख सकते हैं।
भाई GodL में TRYOUT दे दो, GodL मेरे को नहीं लगता कभी हो पाएगा ब्रो। ले लो ULTRON लॉन्ग टाइम।